18 साल की सुंदर राजकुमारी और जान के पीछे पड़ा है कोई। यूं तो राजा महाराजाओं की जिंदगी ऐसी ऐशो आराम की मानी जाती है और कहा जाता है कि जिंदगी हो तो राजाओं जैसी, जो लग्जरी लाइफ हर इंसान जीना चाहता है। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि इन राजाओं की जिंदगी कितनी खतरे में हो जाती है अगर कोई एक गलत फैसला ले लिया जाए? आज इसी पर बात करेंगे कि वैसे एक गलती ने राजकुमारी की जिंदगी खतरे में डाल दी और फिर क्यों प्रधानमंत्री अपने निर्णय को लेकर चिंतित हो गए। आखिर ऐसी क्या गलती हुई कि प्रधानमंत्री अब अपने उस फैसले को लेकर पछता रहे हैं जो फैसला उन्होंने वर्षों पहले लिया था। कहते हैं ड्रग्स के धंधे में कमाई बहुत होती है, यानी इसका मतलब जाहिर है कि इसका बाजार भी बहुत बड़ा होगा। हम बात कर रहे हैं नीदरलैंड के प्रधानमंत्री के एक फैसले की, जिसके बाद अब वो इसको लेकर पछता रहे हैं। दरअसल यूरोप में 7 देश थोड़े बड़े हैं, 3 थोड़े छोटे हैं। वहां कुछ जगह राजशाही चलता है, जैसे में ब्रिटेन हो गया, नीदरलैंड हो गया। यहाँ राजशाही के द्वारा ही लोकतांत्रिक प्रक्रिया चलती है। ड्रग्स माफियाओं को इतना बढ़ावा मिल गया कि वही नीदरलैंड के पीएम और राजकुमारी के अपहरण की साजिश रच रहे हैं, जिसकी वजह से राजकुमारी का अब जो पढ़ाई है वो बंद हो गया। उन्हें यूनिवर्सिटी छोड़कर वापस आना पड़ गया। पत्रकारों के सवाल पर राजघराने से सिर्फ यही कहा जाता है कि अब माहौल वैसा नहीं रहा जैसे पहले रहता था। राजकुमारी पैदल यूनिवर्सिटी चल के जाती थी, लेकिन अब वैसा माहौल नहीं रह गया कि राजकुमारी चल के कॉलेज या यूनिवर्सिटी जा सकें। राजघराने का इशारा अखबारों के सुर्खियों में रहने वाले अपराध जगत की ओर था। एक ऐसी खबर थी जिसका सीधा संबंध था राजकुमारी की सुरक्षा से। पत्रकारों ने जब राजा Willem-Alexander से पूछा कि पिता के नाते उन्हें कैसा लग रहा है, तो उनका दो टूक उत्तर था, मैं बता नहीं सकता, बहुत ही मुश्किल समय है। यानी कि साफ है कि देश में ड्रग्स माफियाओं का कब्जा इस कदर हो गया है कि अब देश की राजकुमारी और पीएम तक सुरक्षित नहीं है। जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया था कि लोकतांत्रिक नीदरलैंड वास्तव में समय के साथ इतना उदार देश बन गया था कि उसकी उदारता ही अब उसके गले की फांस बन गई। राजकुमारी अमालिया द्वारा एम्स्टर्डम विश्वविद्यालय में पढ़ाई शुरू करने के कुछ ही समय बाद मशहूर दी टेलीग्राफ अखबार ने लिखा कि अमालिया अपराधी ड्रग माफिया गिरोह की आंखों में चढ़ गई हैं। देश के सुरक्षा अधिकारियों ने प्रधानमंत्री मार्क रूटो के साथ साथ राजकुमारी का नाम भी इन गिरोहों की साजिशों वाली टेलीफोन वार्ताओं में सुना है।
जो कुछ सुना गया उससे यह संकेत मिलता है कि नीदरलैंड के ड्रग माफिया गिरोह प्रधानमंत्री रूटे और राजकुमारी के अपहरण की षड्यंत्र रच रहे हैं। दरअसल जिस बात का मैंने पहले जिक्र किया था, इसकी वजह है देश में ड्रग्स और मादक पदार्थों के लिए इतना सॉफ्ट नियम बना जाना, मतलब इतना सरल कानून हो जाना कि आसानी से कोई भी लाइसेंस ले सकता है। देश में अब यह पैठ बन चुका है। यहाँ मादक पदार्थों के लिए बेचने के लिए या खरीदने के लिए आसानी से लाइसेंस मिल सकते हैं, जिसके कारण अब इस देश में हजारों की संख्या में मादक पदार्थों के तस्कर हो गए हैं। सरकार का मानना था कि अगर मादक पदार्थों की बिक्री आसान कर दी जाएगी तो अवैध बिक्री बैन हो जाएगी, यानी लोग आसानी से मादक पदार्थों को खरीद और बेच सकेंगे। इसके कारण क्या होगा कि भारी संख्या में जो लोग अवैध रूप से खरीदते थे अब वो सामने एकदम आसानी से खरीद सकते हैं। लेकिन अब यही गले की फांस बनती दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से कुछ इसी अपराध जगत में माफिया बन चुके हैं। यानी जो पहले से इनको बेचने और खरीदने का काम करते थे, अब उनकी इतनी प्रबल शक्ति हो गई है कि वो प्रधानमंत्री तक को अपना निशाना बनाने की सोच रहे हैं। इसके अलावा प्रधानमंत्री की जो बेटी हैं, राजकुमारी हैं, उनको भी निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। अब ये देखना होगा कि आने वाले समय में प्रधानमंत्री या राजाओं की तरफ से किस तरीके का एक्शन लिया जाता है। और फिलहाल जो अखबारों में सुर्खियां निकल रही हैं, उन सुर्खियों से राजकुमारी को कितना खतरा है, अब आप कमेंट करके बताइएगा कि क्या ये वजह रही होगी जिसके कारण माफिया जो हैं वो इतनी तेजी से बढ़े और आखिरकार अब प्रधानमंत्री और वहाँ की जो राजा की पुत्री हैं, यानी जिनको हम प्रिंसेस कहते हैं, उनके जान भी खतरे में आ गई है। कमेंट करके बताइएगा और देखते रहिएगा वनइंडिया प्लस। नमस्कार।